नमस्कार, Oneindia Hindi में आपका स्वागत है। एडिलेड डे नाइट टेस्ट में भारतीय टीम को Australia के हाथों करारी हार का सामना करना पड़ा है। पहली पारी में दो सौ चौवालीस रन बनाने वाली Team India दूसरी पारी में महज छत्तीस रन पर सिमट गई। इस तरह Australia के सामने Virat Kohli एंड कंपनी ने केवल नब्बे रनों का लक्ष्य रखा। इस आसान लक्ष्य को Australia ने Joe Burns की फिफ्टी की बदौलत दो विकेट खोकर हासिल किया। Australia ने बॉर्डर गावस्कर टेस्ट सीरीज के पहले मैच में भारतीय टीम को आठ विकेट से मात दी। इस मैच को हारते ही Team India के कप्तान Virat Kohli ने अपना एक खास रिकॉर्ड भी खो दिया। दरअसल Team India के कप्तान Virat Kohli पहली बार टॉस जीतकर कोई टेस्ट मैच हारे हैं। Virat Kohli ने साल दो हज़ार पंद्रह में टेस्ट टीम की कप्तानी संभाली थी। तब से अब तक कोहली ने छब्बीस मैच में टॉस जीतकर इक्कीस टेस्ट जीते और चार ड्रॉ रहे। लेकिन Australia के खिलाफ टेस्ट सीरीज के पहले मैच में Virat Kohli के टॉस विन मैच विन की रथ पर ब्रेक लग चुका है। चलिए एक नजर डालते हैं भारत और Australia के बीच खेले गए पहले टेस्ट मैच पर। टॉस Virat Kohli ने जीता। भारत ने पहले बल्लेबाजी की। पहली पारी में Team India ने दो सौ चौवालीस रन बनाए। पहली पारी में Australia ने एक सौ इक्यानवे रन बनाए और Team India को तिरपन रनों की बढ़त हासिल हुई। पहली पारी में Team India के लिए R Ashwin ने चार, Umesh Yadav ने तीन, तो वहीं Jasprit Bumrah ने दो विकेट चटकाए। दूसरी पारी में Team India मात्र छत्तीस रन ही बना सकी। Team India का कोई भी बल्लेबाज दहाई के आंकड़े को भी नहीं छू पाया। Australia के लिए दूसरी पारी में पैट कमिंस और जॉश हेजलवुड ने चार और पांच विकेट अपने नाम किए। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन India के साथ।